हाय, मैं Kumar saurabh, आप मुझे देख रहे हैं Film Ki Baat पे, अ, चैनल पे। और, अ, आप मेरी अभी जस्ट फिल्म आई है UT 69, तो उस पर मैंने अशरफ प्ले किया है। और जिसने फिल्में नहीं देखी है फिल्म, आप UT 69 देखिए और मुझे प्यार दीजिए, Film Ki Baat को प्यार दीजिए। Thank you,
नमस्कार, मैं हूं Sajeev Sarathie, आपका दोस्त, आपका साथी, और आप हैं Film Ki Baat के विशेष एपिसोड में, जिसमें guest in the house show हम लोग करते हैं। और आज हमारे गेस्ट हैं Kumar saurabh, जो कि जाने माने एक्टर हैं। अभी रिसेंटली आपने इनको UT 69 में देखा था, जिस रोल की बहुत तारीफ हो रही है हर जगह। और आज हम इस फिल्म के बारे में, इस रोल के बारे में saurabh से खुद बात करेंगे और वो हमें बताएंगे कि उनकी अब तक की जर्नी जो है इंडस्ट्री में किस तरह की रही है। तो बहुत बहुत स्वागत है कुमार आपका Film Ki Baat में।
thank you, thank you, thank you so much.
Okay, तो कुमार जी, हम इसी से स्टार्ट कर लेते हैं UT 69 से। तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक कैरेक्टर है, हालांकि आपने बहुत छोटे समय में, बहुत कम समय में इंडस्ट्री में अपना एक मार्क बना लिया है, आपने बहुत अच्छे अच्छे रोल्स किए हैं, अपनी एक पहचान बनाई है आपने।
जी।
लेकिन ये जो रोल है ये मुझे लगता है कि स्पेसिफिकली जैसे मेड फॉर you था, आई मीन पूरी तरह से ये आपके लिए बना हुआ रोल था।
हाँ,
और जिस तरह से आपने इसको किया, मतलब फ्रॉम the, क्योंकि ये फिल्म जो है, जैसे कि हमारे दर्शक भी जानते हैं कि raj kundra जी के जो जेल आवास का समय था 63 डेज का, उसके ऊपर है। और ये पहला दिन, पहले दिन आपकी मुलाकात इनसे होती है और लास्ट डे तक आप इनके साथ रहते हैं। तो एक बड़ा मीटी, एक बड़ा लंबा रोल था ये। अ, इसके बारे में कुछ बताइए कि ये रोल आपको कैसे ऑफर हुआ और कैसे आपने तैयारी करी इसके बारे में।
अ, सबसे पहले तो मुझे कास्टिंग डायरेक्टर ने फोन किया था और बोला कि एक जेल पे कहानी बन रही है, तो उसमें एक कैरेक्टर है, मेरे कैरेक्टर का ब्रीफ मिला, बोला आप ऑडिशन दे दीजिए, आप इफ यू आर इंटरेस्टेड।
जी।
मैं बोला बिल्कुल भाई, मैंने ऑडिशन दिया। तब तक मुझे कुछ पता नहीं था किस पे फिल्म बन रही है, स्टोरी क्या है, बस मुझे मेरा स्क्रिप्ट पता था जो मैंने ऑडिशन दिया। इसके बाद डायरेक्टर से मीटिंग हुई हमारी, तो उस वक्त मालूम चला कि, अ, ये raj kundra के ऊपर जो जेल में उसने समय बिताया उस पर कहानी बन रही है फिल्म। तो तब तक मुझे पता नहीं था कि लीड में कौन है, और वो बहुत कॉन्फिडेंशियल था कि जब तक लॉक नहीं करते बताते नहीं।
राइट।
जब मुझे लॉक किया फर्स्ट वर्कशॉप पे, मैंने पूछा डायरेक्टर से कि, अ, हु इज प्लेइंग raj kundra, तो डायरेक्टर बोलते हैं raj kundra. मैं बोला व्हाट, तो मेरे हाथ पकड़ते हैं हंसने लगे, बोले क्या, अ, अच्छी फिल्म बना रहे हैं आप, डरो मत, बहुत खूबसूरत फिल्म बना रहे हैं, आपको मजा आएगा काम करने में।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो उस वक्त फिर वर्कशॉप में हमारी, अ, कैरेक्टर पे बात हुई, वर्कशॉप किया और बहुत कम टाइम था तो, और बाकी चीजें सेट पे ही सर से बात करके कैरेक्टर के बारे में, और फिर हमने वो प्ले किया था जो अपने साथ में कोई एक्टर्स थे उनके साथ। और कुछ कुछ चीजें मैं जो मुंबई के मेकअप आर्टिस्ट है वो मुंबई का ही है, टो, टोटल पूरा मुंबई का ही है वो।
बिल्कुल। हम्म।
उसका टोन बोलने का तरीका, तो कुछ कुछ चीजें मैं उससे लिया हूँ। लाइक वो जो लाइन है बोलना गूंगा है क्या, तो वो उससे ही लाया था मैं।
<laughs> अच्छा, जो आपका मेकअप आर्टिस्ट।
और कुछ कुछ चीजें, हाँ, राइट राइट।
<laughs>
बाकी चीजें डॉक्टर से डिस्कस करके, और फिर आप जब मैं रह- रहते हो मुंबई में, तो मेरे नौ साल मुंबई में हो गए, तो फिर हल्का सा टोन पर करना चीजें आसान हो जाती हैं।
जी।
अगर एक साल हुआ होता आया हुआ तो उतना मैं भी मैं अच्छा नहीं कर पाता।
हम्म। नहीं तो कुमार, इसमें क्या है कि ये जो Film है ये बहुत खूबसूरती से जो डायरेक्टर साहब हैं इसके डेब्यूटेंट डायरेक्टर हैं, और उन्होंने क्या किया कि उन्हें पता था कि उनका हीरो है वो प्रॉपर एक्टर नहीं है, तो उन्होंने जितने भी सपोर्टिंग एक्टर थे उन लोगों के ऊपर गेम खेला है पूरा, मतलब पूरा जो सपोर्टिंग कास्ट है इसकी, अ, मतलब मुझे लगता है रिसेंट टाइम में जो भी फिल्में आई हैं, it is one of the best supporting cast.
जी जी। राइट राइट।
मतलब मुझे लगता है कि जिस तरह से एक एक, चाहे आप हवलदारों को ले लो, चाहे आप जितने भी जेल के इनमेट्स हैं उनको ले लो, सबका ही काम एक अलग लेवल का है। तो जो आपकी वर्कशॉप हुआ करती थी उसमें कैसा माहौल रहता था, मतलब आप लोगों को क्या जैसे किस तरह का वो रहता था कि यार ये Film जो है कैसी होने वाली है, क्या क्या अंदाजे थे आपके?
उस वक्त हमें, हमारे पास स्क्रिप्ट नहीं था। हमें जब अ, हम रोज सेट पे आते थे, हमें नई स्क्रिप्ट मिलती थी, आज का शेड्यूल हम वो करते थे। वर्कशॉप में बस हम फैमिलियर हो गए raj kundra से, अपने को एक्टर से, तो कुछ एक्टिंग एक्सरसाइज गेम हो गया या कुछ हँसी मजाक हो गया, खाना पीना हो गया। हमने बस ये किया था कि हम raj kundra से और raj kundra हमसे फैमिलियर हो जाए और हमें ये लगे कि एक अच्छी Film बनने वाली है।
हम्म।
स्क्रिप्ट के बारे में हमें कुछ नहीं पता था कि क्या है।
अच्छा।
रोज हम सेट पे आते थे और हमें स्क्रिप्ट मिलता था, आज का ये स्क्रिप्ट है, आज का ये स्क्रिप्ट है, ऐसे चीजें निकली हैं। तो बस वर्कशॉप हम फैमिलियर होने के लिए किए थे raj kundra और अपने को एक्टर्स के साथ में।
अच्छा, तो आपका पर्सनल फेवरेट कौन सा सीन है इनमें से जो भी आपने इस Film में किया है, तो कोई पर्सनल फेवरेट जो आपको बड़ा मजा आया हो करने में, ये बहुत चैलेंजिंग लगा हो?
यस, राइट राइट। वो अ, जो मैं लड़ाई करता हूँ एक अ, लड़की के साथ में पीछे मार धार कर रहा हूँ, वो चार टेक हमने किया था।
हाँ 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 हाँ।
पांचवे टेक डॉक्टर सर चाह रहे थे कि लू मैं, लेकिन मैं बोला कि मेरी एनर्जी खत्म हो चुकी है तो मैं पांचवा टेक नहीं दे पाऊंगा। तो फिर डॉक्टर बोला नहीं नहीं कुमार मिल गया मिल गया मिल गया मुझे मिल गया, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, आप जाओ वैन में जाओ। मैं पेनल्टी में आ गया था। और अ, मुझे छोड़ के जो है अ, जो जिस सीन में मैं इमोशनल होता हूँ, जब राज का बर्थडे आता है और वो सामने सोन पापड़ी का केक लाते हैं और धीरे से विस्पर में हैप्पी बर्थडे बोलते हैं, वहां पे मैं हल्का सा इमोशनल होता हूँ।
हम्म।
और वो मुझे लगता है कि वो शायद बहुत लोगों को वो सीन इमोशनल किया होगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इनफैक्ट मुझे ये Film काफी अच्छी लगी थी, मतलब मुझे पर्सनली, क्योंकि इसमें जितने भी सपोर्टिंग कास्ट है सबका काम मुझे बहुत ब्रिलियंट लगा।
राइट।
अ, तो कुमार, ये तो UT 69 की बात हुई, कुछ अपने बारे में बताइए कि आप बेसिकली कहाँ से हैं और कैसे आपने एक्टिंग के बारे में सोचा कि मुझे एक्टिंग करनी है, और क्या मतलब चैलेंजेस रहे, किस तरह से आप मुंबई आए, थोड़ा सा बताइए अपनी जर्नी के बारे में।
ये मैं एक्टिंग तो बचपन से ही करना चाहता था, उसका काफी एक कारण नहीं है क्यों मैं एक्टिंग में क्यों आया। बहुत सारी चीजें घटती गई कि मुझे लगता है मुझे एक्टिंग ही करना है। बचपन में काली पूजा होता था तो हमारे यहाँ नाटक आता था, naach कहते हैं हम लोग उसे।
आप कहाँ, Bihar से?
तो Bihar से हूँ मैं, katihar Bihar से। मेरा जन्म फरीदाबाद हरियाणा में हुआ है और इसके पढ़ाई हरियाणा Bihar, हरियाणा हरियाणा Bihar दोनों जगह हम आते थे जाते थे, लेकिन मेरा मैट्रिक और ग्रेजुएशन Bihar से ही हुआ पॉलिटिकल साइंस में।
katihar से, ओके। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और बचपन में ही फिर स्कूल में करना शुरू किया, पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी में नाटक, तो मुझे लोगों ने बहुत प्यार देना शुरू किया, तो लगा नहीं मैं शायद इसके लिए बनाऊं। मुझे बहुत मजा आने लगा लोगों के प्यार से और बहुत रिस्पेक्ट मिलने लगा।
हम्म
जो मेरा साथी है, क्योंकि मैं बचपन से ही ऐसे ही छोटा दुबला पतला है ना, तो और जो मेरे सहपाठी जो है वो सारे भी सारे होस्ट पुष्ट बलशाली, तो जो मुझे मेरे दोस्त स्कूल में बुली करते थे, मारते थे, जब पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी आता था तो जब मैं परफॉर्मेंस कर देता था तो लोग मुझे प्यार देते तो वो भी मुझे प्यार देने लगता था, मेरा दोस्त है मेरे पास बैठेगा, मेरा दोस्त मेरे पास बैठेगा।
हम्म। <laughs>
मैं बोला अचानक से ये चेंज क्यों आ गया इसमें, तो लोग कुछ अच्छी चीज है।
राइट राइट
या आसपास के पुलिस वाले भी, जिससे पुलिस से बचपन में डरता था मैं, सभी बच्चे डरते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस के बाद पुलिस वाले आते थे सेकंड डे वो खुद, अरे कैसा है बेटा ये वो वो, तो मुझे लगता अच्छा मैं अच्छी चीज कर रहा हूँ लगता है।
राइट राइट
तो उसने मुझे बहुत पुश किया। तो आफ्टर मैट्रिक मैं इप्टा से जुड़ गया, इंडियन पीपल थिएटर एसोसिएशन, वहां पे नाटक किया।
हम्म।
इसके बाद 2011 में एक वर्कशॉप एनएसडी ने uh, किया था uh, गया में, टेक्निकल वर्कशॉप, 20 लड़के लड़कियां उसमें सेलेक्ट किया था, उसमें से मैं था।
अच्छा।
तो मैं लकी हूँ कि रॉबिन दा मेरे गुरुदेव हैं, रॉबिन दास जी एनएसडी के प्रोफेसर, अभी रिटायर हो गए हैं वो।
हम्म।
आप जानते होंगे मैरी कॉम में, मैरी कॉम के पापा उन्होंने प्ले किया था और उनकी पहचान थिएटर से है।
हाँ हाँ।
मैं फिल्म का इसलिए बोला था कि आप पहचान जाए, बाकी फिल्म से उनकी पहचान नहीं है।
जी
वो थिएटर में बहुत दिग्गज आदमी है और उनको भी बुरा लग गया कि मैं फिल्म से उनका परिचय करवा रहा हूँ, उनको है कि थिएटर से उनका परिचय करवाओ।
बिल्कुल। बहुत बड़े आदमी, हाँ। हम्म
तो वो मुझे गया से लेकर के दिल्ली आ गए। फिर दिल्ली में उनके साथ ही रहना, खाना पीना, उठना बैठना, नाटक करना, रिहर्सल करना, स्क्रिप्ट पे काम करना, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ना, तो वो मेरे लाइफ का जर्नी चेंज था। इसके अ, सर के साथ एक साल थिएटर किया दिल्ली में। फिर मुझे मालूम चला कि मध्य प्रदेश नाट्य विद्यालय एक स्कूल है भोपाल में, जो एनएसडी की फैकल्टीज वहां पे जाती है, एक साल रहो, फ्री में अ, रहने को मिलेगा, खाने को मिलेगा, नाटक करने को मिलेगा।
हम्म
तो एक्टर को उस वक्त बस यही चाहिए था, रहने को मिल जाए, खाने को मिल जाए, नाटक करने को मिल जाए, अच्छी फैकल्टीज मिल जाए।
हम्म। राइट। हाँ।
और दिल्ली में रह के तो आप बस सर के साथ काम कर रहे थे, लेकिन एक खाने का भी प्रेशर, रूम रेंट का प्रेशर।
हम्म
तो सो, चलो सोचा, मेरा एम था एनएसडी करना, सो, तो सोचा चलो एक साल बाद मैं करता हूँ, अ, अ, पहले एमपीएचडी करता हूँ, इसके बाद मैं एनएसडी कर लूंगा। फिर इसीलिए सोच के मेरे दोस्त ने पुश किया था, मैं एमपीएचडी करना नहीं चाहता था, दोस्तों ने पुश किया कि कर ले कर ले अच्छा है। किया मैं, वो बहुत फायदेमंद रहा क्योंकि सारे एनएसडी की फैकल्टीज ही वहां आती थी, कुछ बाहर से फॉरेनर से भी, कुछ Bollywood से भी।
हम्म।
तो उसने मुझे बहुत बूस्ट किया, बहुत कॉन्फिडेंस मेरा हाई कर दिया। इसके बाद फिर ड्रामा स्कूल पास आउट होने के बाद एक साल फिर मैंने दिल्ली में आके थिएटर किया और फाइनली 2014 में मैं मुंबई आ गया।
अच्छा।
ओके, तो
तो जब मैं ट्रेन में अपने एक दोस्त के साथ आ रहा था तो उसको ऐसे ही पता नहीं हवा में बोल दिया कि देखना मैं एक महीने में टीवी पे आऊंगा और एक साल में मैं एग्रीमेंट साइन करूंगा Film के लिए।
अच्छा।
तो एक महीने के अंदर मैं टीवी पे तो आ चुका था, लेकिन जब पाँच ही दिन बाकी था, अ, तो मुझे याद आया कि मैंने दोस्त को बोला था कि मैं एक साल में थिएटर, अ, Film साइन करूंगा। अभी तो ऐसा कुछ हुआ नहीं, अब मेरे दोस्त को याद ना रहे मेरे दिल में ये चल रहा है, लेकिन कुछ तो अ, सुबुकाहट थी अंदर, पता नहीं क्या।
<laughs>
सेकंड डे मॉर्निंग में मेरे पास स्क्रिप्ट आती है, एक Film बन रही है आप, अ, रणदीप हुड्डा को लेकर के, और एक कैरेक्टर आप पे जा रहा है, आप ऑडिशन देना पसंद चाहेंगे? मैं बोला बिल्कुल चाहूंगा।
हम्म।
ऑडिशन दिया हूं मैं, और ट्वेंटी थर्ड को मुंबई आया हूं मैं, अ, चौदह में, और ट्वेंटी थर्ड, अ, को दो हज़ार पंद्रह में मैंने एग्रीमेंट साइन किया है laalrang के लिए।
laalrang, राइट।
और laalrang में मैंने शनि बाबा प्ले किया था, उससे मुझे पहचान मिल गई। इसके बाद फिर मेरे लिए राह थोड़ा आसान हो गया था struggle का मुंबई में।
हम्म। ठीक है।
जी।
तो laalrang, laalrang के बाद फिर क्या, मतलब, अ, जो और मूवीज करी और उसको एक, अ, मतलब किस तरह से आपको लगा कि यार हाँ, कब, कब आप जाके आपको ये लगा कि मैं बिल्कुल आ गया हूँ यहाँ पे, मतलब I am going to stay here now, मतलब अब, अब, अब मैं, मेरी पहचान यहाँ पे हो गई है, तो वो कब लगा आपको?
यस, अ, वो, वो laalrang के बाद ही लग गया था, लेकिन वो बस मुझे लगा था, ऐसा था नहीं। इसके बाद बहुत अप डाउन अप डाउन चलता रहा है।
हम्म।
अ, बी- सबके साथ वो प्रॉब्लम होती है, सब वो सबको फेस करना ही पड़ता है, और वो अच्छा है, वो करना ही चाहिए, तभी आपको कोई काम मिलता है तो आप उसका रिस्पेक्ट करते हैं और आपको अ, सही आप उस दिशा में लेके जाते हैं उस चीजों को।
राइट। हम्म।
नहीं तो फिर चीजें आसान हो जाती है तो फिर लगता है कि चलो ठीक है, हाँ है भी। तो वो तो बहुत जरूरी है अप डाउन अप डाउन देखना।
हम्म।
लेकिन आफ्टर जब वेब सीरीज आने लगा, उस वक्त वेब सीरीज नहीं था Bollywood में, तो जब वेब सीरीज आने लगा फिर मैं, मेरा तो फर्स्ट प्रीफर Film ही है, लेकिन अब वेब सीरीज में ऐसा है कि Film में आप जो दस मिनट का मौका मिलता है आपको, वेब सीरीज में टोटल पच्चीस मिनट पचास मिनट ऐसा पूरा ओवरऑल एट एपिसोड दस एपिसोड में मौका मिल जाता है आपको।
हम्म।
तो वो मेरे लिए ही नहीं, बहुत एक्टरों के लिए आसान हो गया जब से वेब सीरीज आया है।
हम्म।
अच्छे एक्टर्स को काम मिलना शुरू हुआ है, वो उनके पास कुछ पैसे आए तो कुछ तंगी कम हुई, दिमाग से struggle मतलब ये कम बोझ निकला कि अच्छा रेंट अभी पाँच छह महीने का मैं भर सकता हूँ।
हम्म। हाँ।
क्योंकि मुंबई में सबसे पहले ना अ, छत होना अनिवार्य है, तब आप struggle कर सकते हो।
घर। Right, right.
और सबकी पहली चिंता होती है कि रेंट कहाँ से लाऊंगा।
हम्म।
तो जब से वेब सीरीज आई है सबके लिए चीजें आस, खुद आस, कुछ तो आसान हुआ ही है।
हम्म, बिल्कुल।
आप यस, तो जब अ, तब लगा कि हाँ चलो अब ठीक है। और फिल्में वेब सीरीज, फिल्में वेब सीरीज, और सीरियल से नाता टूट गया, क्योंकि सीरियल में तो आप अ, बस पैसों के लिए आप सीरियल करते हो, कोई भी उसमें सेटिस्फेक्शन नहीं है, और बस छापा जाता है रोज।
हम्म। नहीं है।
तो Film और वेब सीरीज, जब से वेब सीरीज आया है बहुतों के लिए आसान हो गया। लाइक जैसे क्रिकेटर के लिए आईपीएल आया ना, वैसे हम लगता है कि हम एक्टर्स के लिए ना वेब सीरीज है।
हाँ। <laughs> maharani में भी आपका एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था, राइट?
यस, मैंने maharani में भा- हुमा कुरैशी का भाई प्ले किया है, संन्यासी राय, रानी भारती का।
हाँ, हाँ, हाँ।
अभी मैंने थर्ड सीजन अभी रैप किया है सात आठ दिन पहले। तो इसमें भी अच्छा है, आप देखने को मिलेगा।
गुड, गुड। हाँ।
अ, बाकी आप अभी पाँच छह अपकमिंग सीरीज है मेरी, और एक दो फिल्में हैं।
हम्म।
तो अभी गुड फील हो रहा है कि जब आपके पास चीजें होती है ना, कुछ आने वाली होती हैं, तो फिर आप अब बूस्ट होता है, आप खुद से गुड फील होता है आपको कि हाँ ठीक है, आप घायल भी नहीं होते, आप अम, हर बार नहीं करते कि अभी क्या होगा अभी क्या होगा।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
यहाँ पे कूल रहना बहुत जरूरी है।
<laughs> राइट राइट।
जी।
तो अम, अभी जैसे अ, क्योंकि आप एक छोटे शहर से निकल कर आए, यहाँ तक पहुंचे, मुंबई में आज एक नाम बना लिया आपने, तो अभी जो घर वाले हैं या जो फैमिली है, उनका रिएक्शन कैसा रहता है आपके प्रति?
घर वाले तो अंदर से खुश होते ही हैं, लेकिन वो सामने से भी कभी-कभी आ, म, तारीफ करते हैं, लेकिन घर वाले तो सेम ही होते हैं, है ना। <laughs> वहां पे आपका कोई वैल्यू नहीं है ना। आप घर जाओगे आ, पांच साल के बाद, चार साल के बाद, एक साल के बाद, फिर भी आप, आप उनके लिए वही हो। बाकी आसपास समाज वाले जो उन उसमें अलग चीजें देखने को मिलता है, तो वो लगता है कि ये ऐसा कैसे, आ, फोटो खिंचाना, घर बुलाना, खाना खिलाना, मेरे घर नहीं आया, मेरे घर नहीं आया, मैं किसके किसके घर जाऊँ खाना खाने के लिए ना। या छत पे हूँ तो अपने छत पे हूँ तो सब छत से अपने छत पे आ जाना, देखना अच्छा वही है वही है वही है, रास्ते में देखना सब आपके, आपके ऊपर लुक होता है। तो पहले ऑकवर्ड फील होता था, लेकिन अब आदत हो गया है, तो अब वैसा नहीं लगता। रिस्पेक्ट मिलता है वो बहुत गुड फील होता है। जो आपको पुराने टीचर से रिस्पेक्ट मिलता है वो बहुत सबसे अधिक वो बूस्ट करता है कि जो टीचर से आप डरते थे, जो मारते थे आपको, अभी भी उनसे डर लगता है, लेकिन वो अलग से रिस्पेक्ट देते हैं तो हल्का ऑकवर्ड फील होता है, लेकिन गुड भी फील होता है कि अच्छा ये सर मुझे इतना रिस्पेक्ट दे रहे हैं, अपने साथ कुर्सी भी बिठा रहे हैं, लेकिन अभी भी उनसे डर लगता ही है <laughs> क्योंकि रिस्पेक्ट इतना है उनका।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
जिन्होंने आप जिन्होंने मुझे क लिखना सिखाया, जिन्होंने मुझे ए बी सी डी सिखाया है, उस टीचर की बात कर रहा हूँ मैं, बचपन से।
हम्म, हम्म, हम्म,
उन, उनके नजर में आप अलग होते हो तो, और वो जब तारीफ करते हैं तो आपको बहुत सुकून मिलता है। जब वो बोलते थे मुझे पता था ये करके दिखाएगा, और वो सच में वो बचपन से बोलते थे कि तू कुछ करेगा, तू कुछ करेगा, मेरे, मेरे भाई के बारे में, पूरे समाज को, सारे स्टूडेंट्स को जब मेरा, अ, मेरे बारे में बताते देखो उसको देखो, तो सच में हल्का सा इमोशनल और गुड फील होता है।
हम्म, हम्म।
<laughs>
तो थिएटर कर रहे हो कुमार भाई आजकल?
अब जब से मुंबई आया हूँ सर, मैंने एक ही प्ले किया है, लेकिन मौका नहीं मिला थिएटर। मौका बहुत मिला है, टाइम, अ, कमिटमेंट मांगता है कि अगर आप थिएटर है, अगर कोई शूट आए तो आप शूट छोड़ो और पहले आप थिएटर करो।
चले। हम्म,
लेकिन अब मुंबई में रह करके फिर आप मैक्सिमम आर्टिस्ट ऐसा नहीं कर सकते। मैंने एक प्ले किया था, उसमें मैंने दस दिन का मैंने शूट छोड़ा था और मुझे हल्का सा लॉस भी हुआ था, तो लेकिन वो मैंने लॉस बोला था कि देख थिएटर में तूने मुझे दिया है तो मैं तेरे लिए छोड़ रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
लेकिन इसके बाद बीच में फिर अभी एक नाटक, अभी जस्ट एक नाटक उठाया था और मेरे पास एक लीड में काम आ गया। मैंने अभी एक, अ, फ-, अ, वेब सीरीज खत्म किया है मनुष्य नाम से, तो डेढ़ महीने का शूट था।
अच्छा।
तो मेरे दोस्तों ने नाटक किया, मैंने एक महीना रिहर्सल किया और फिर एग्रीमेंट साइन किया, फिर मैं अपनी जगह किसी और को कास्ट करवाया हूँ, फिर मेरे जगह वो किया है। और मेरे डॉक्टर बोलता है कि तू अपने, अपने ऐसा एक्टर दे जो उस कैरेक्टर को लेके जा पाए।
हम्म।
और जब अब अच्छी बात यह है कि पहले नाटक में किसी को भी कास्ट कर लिया जाता था, लेकिन अब ऐसा हुआ है मुंबई में कि अब नाटक में भी कास्टिंग वैसी होती है जैसे फिल्मों में होती है, उस कैरेक्टर में एक्टर जा रहा है या नहीं जा रहा, ऐसा नहीं कि किसी को भी उठा के आप कास्ट कर लो, तो ये अच्छी चीज है।
हम्म।
तो उसने बोला कि आप तू अपने साइड बंदा ढूंढ जो उस कैरेक्टर को जस्टिफाई कर पाए।
हम्म।
तो मैं तो दिया एक एक्टर, फिर उसको एक काम आ गया, फिर डायरेक्टर ने खुद एक एफ टी आई एक लड़का है उसको उसने कास्ट किया और उसने अच्छा किया।
हम्म।
तो बस टाइम का वो क्लैश हो जाता है, तो इसीलिए नाटक नहीं कर पा रहा हूँ। अदरवाइज नाटक करने का बहुत मन है, लेकिन बहुत डर लगता है। पहले नाटक आसानी से कर लेता था, लेकिन अब लगता है कि दो घंटे स्टेज पे रह पाऊंगा बिना फंबल के, बिना भूले।
<laughs> हाँ,
तो वो चैलेंजिंग है, अब चैलेंजिंग बहुत लगता है, पहले तो आसान था, अभी चैलेंजिंग है, तो डर लगता है अभी।
अब चलेंगे। हम्म, हम्म, ठीक तो
यस, लेकिन वो डर तुरंत खत्म करना है, एक नाटक करना है बहुत जल्दी करना है नाटक एक।
हाँ।
जी। <laughs> राइट।
तो कुमार भाई और क्या शौक रखते हैं आप एक्टिंग के अलावा, और मतलब स्पेयर टाइम में कुछ करना चाहते हो अपनी जनरल?
मुझे आर्ट आर्ट वर्क मुझे पसंद है, कुछ क्राफ्ट वर्क करना। तो यूट्यूब पे कुछ कुछ देख करके कुछ कुछ बनाना, और बना के मैं अपने पास नहीं रखता, किसी दोस्त का बर्थडे है मैं उसको गिफ्ट कर देता हूँ।
अच्छा। अच्छा, ओके।
तो आ, हाँ, कुछ भी आर्ट वर्क जो फाइव मिनट क्राफ्ट होता है, यूट्यूब पे काफी चीजें हैं आजकल, यूट्यूब आसान कर दिया चीजों को देख करके आप बना सकते हो।
हम्म। हम्म।
और कुछ ड्रामा स्कूल ने दिया था तो आप आसानी से उसको समझ सकते हो, मेजरमेंट वगैरह कितना क्या कैसे मैथमेटिक्स के हिसाब से, तो वो चीजें आसान हो गई हैं। तो एक तो मुझे क्रिकेट पसंद है, म्यूजिक तो पसंद है ही बहुत ज्यादा।
हम्म।
बाकी आर्ट वर्क करता हूँ मैं, कभी कुछ स्केचिंग कर लेना देख के, तो ये सब चीजें पसंद है मुझे।
हम्म। ठीक है। अच्छा कुमार जी, कुछ छोटे छोटे से क्वेश्चंस मैंने तैयार किए हैं, अ, जल्दी से पूछूंगा, आप जल्दी से जो भी माइंड में आता है वो जवाब दीजिएगा।
जी।
ठीक है।
जी।
तो <laughs> अच्छा, कभी ऐसा हुआ है कि आपने कभी स्टेज कर रहे हो या फिर आप अ, म, कोई सीन कर रहे हो, आप अपनी लाइन भूल गए और उसको फिर मेक मेक ओवर किया आपने किसी तरह से, तो ऐसा कोई एक्सपीरियंस हो तो बताएं, जल्दी से याद करें।
हम्म। लाइन्स तो कभी नहीं भूला, लेकिन फंबल हुआ था। तो फंबल को मैनेज करने की कोशिश में मैंने दूसरा फंबल जानबूझ के किया कि मैं ये फंबल जानबूझ के कैरेक्टर में लाके किया हुआ, लेकिन वो ऑडियंस को पसंद समझ आ गया था कि ये फंबल किया है, तो मुझे अभी तक याद है।
कब कब अ, कौन सी सी- इसकी बात है?
<laughs> ये मैं ड्रामा स्कूल में था और मैं स्टे- अ, भारत भवन में प्ले कर रहा था। और क्योंकि एक नेता आने वाले थे, वो बहुत लेट से आए थे, दो घंटे लेट आए थे वो, तो हमारा मूड, हम सारे एक्टर्स का ही मूड ऑफ हो गया था।
हम्म।
तो वो स्टेज पे जाते के साथ पहला फंबल हुआ, और उस फंबल को मैनेज करने के चक्कर में दूसरा फंबल जानबूझ के किया कि ऑडियंस समझे कि अच्छा ये पहला वाला इसने जानबूझ के फंबल नहीं था, ये कैरेक्टर में था। लेकिन ऑडियंस समझ ये कैरेक्टर में नहीं, जानबूझ के फंबल अभी कोशिश किया ताकि कैरेक्टर बनाए उसको।
<laughs>
<laughs> ये 2012 में।
राइट।
यस।
ओके। अम, अच्छा, अम, अगर आपको समझिए कि पूरी अ, मतलब आने वाली जो भी आपकी कैरियर में एक फिल्म एक फिल्म लगा लीजिए या एक सीरीज लगा लीजिए, उसमें कोई एक फेशियल एक्सप्रेशन पकड़ के आपने पूरा रोल करना है, तो वो फेशियल एक्सप्रेशन कौन सा होगा?
जी।
इमेजिन कीजिए जस्ट एक सीरियल आप कर रहे हैं, उसमें आपको एक ही फेशियल एक्सप्रेशन पकड़ना है पूरी सीरीज के अंदर, कौन सा होगा?
पूरी सीरीज के कर सर। मेरा, मेरा कौन सा होगा मेरा?
हाँ, मतलब आप पर्सनली आप क्या कौन सा लेना चाहोगे?
अ, मैं तो, अ,
वैसे आप हँसते हो बहुत अच्छे लगते हो। <laughs>
<laughs> हाँ, तो, अ, हँसी मेरी सबसे प्यारी है, बहुत लोगों ने बोला है, तो इसीलिए उसको अवॉइड भी कर रहे थे अभी के डायरेक्टर की बहुत अच्छा इमोशनल, अब बहुत प्यारी हँसी है तो उसको मैं नहीं रखूँगा, लास्ट में रखूँगा कहीं पे। मैं शनि बाबा में करना चाहूँगा कि जो वो जो हल्का सा इमो टच है ना, हल्का सा गेश टच है शनि बाबा में, और बहुत प्योर बंदा है वो, तो उस टाइप का यू टाइप का उसकी आँखें चलती रहती हैं यूँ।
हाँ।
<laughs>
गुड गुड गुड, सही में वाकई अच्छा कैरेक्टर था बहुत वो। अम, अच्छा चलिए, अब मान लीजिए आप किसी Film में सुपर हीरो हैं, तो ऐसा कौन सा अम, अम, पावर आप लेना चाहेंगे अपने अंदर की एक सुपर हीरो के अंदर एक पावर होती है ना, तो आप कौन सी पावर लेना चाहेंगे एज ए सुपर हीरो अपने अंदर, और क्या करना चाहेंगे उस पावर का इस्तेमाल?
जी। सुपर हीरो में कि मैं तो फिर गायब हो जाऊँ, <laughs> किसी को दिखाई ना दूँ।
<laughs> अच्छा, और फिर क्या करोगे?
और हाँ, और फिर, और फिर जहाँ पे जुल्म हो रहा है उसको सेव करना, उसमें से ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। मैं क्योंकि मुझे बहुत दुख होता है सर, अभी भी जो मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन जो गजा में हो रहा है, जो इसराइल में हो रहा है ना, मुझे बहुत अंदर तक मैं दुखी होता हूँ।
जी।
अब न्यूज पढ़ना भी बंद करता हूँ, कितना निगेटिव चीज पढ़ूं, लेकिन बहुत दुख होता है।
हम्म,
मैं चाहता हूँ उसको सेव कर पाऊँ, या कोई बॉम्ब अगर टच करने वाला उसका हाथ ऐसे हटा दूँ कि बॉम्ब ही नहीं टच वो क्लिक कर पाए। ये
ठीक है, अब मॉडर्न डे मिस्टर इंडिया बनना चाह रहे हैं, राइट?
यस यस मिस्टर इंडिया, हाँ सब मिस्टर इंडिया बनना चाहते हैं। <laughs> म- बहुत दुख होता है, राइट सर।
<laughs> राइट, ठीक है। अच्छा चलिए, आपको किसी पुराने गाने में एक्टिंग करने का ऑफर आता है, तो अम, अम, और किसी एक अनकन्वेंशनल प्रॉप को लेके करना है आपने, मतलब अ, कोई भी एक प्रॉप लेना है और उस पे उस गाने को करना है, तो वो कौन सा गाना होगा और प्रॉप क्या होगा?
हाँ जी। प्रॉप के बारे में गाना तो मुझे सीधे दिमाग में आ गया कि अ, म- मेरा नाम जोकर का ही है, जीना यहाँ मरना यहाँ इसके सिवा जाना कहाँ। प्रॉप्स में क्या यूज कर सकता हूँ इसके लिए मुझे सोचना पड़ेगा, लेकिन ट्रम्पेट यूज कर सकते हैं।
Okay, good
trumpet जो बहुत चीजों का निशानी है।
गुड गुड।
हाँ, राइट।
<laughs> तो मेरा नाम जोकर आपकी फेवरेट मान ले या कैसे?
लाइफ। हाँ, म- मेरा नाम जोकर मुझे राज कपूर से ही बहुत प्यार था, पसंद था। और बचपन में जब अ, मैं अ, बहुत बच्चा था और अ, माँ और uncle black and white TV में मेरा नाम जोकर आ रहा था, देख रहे थे, मुझे देखने दि- नहीं दिया गया था, बस एक सीन के कारण। वो सीन पता होगा आपको, अ, जब वो कपड़े चेंज करती है, लेकिन उस वक्त कुछ पता नहीं था मुझे।
जी जी। सिमी ग्रेवाल।
तो मुझे दिमाग में ये Film देखनी है, देखनी है, देखनी है, है क्या। और जब मैं बारह तेरह साल का हुआ, इसके बाद वो पूरी Film देखा हूँ, तब मुझे लगा अच्छा ये कारण था। तो मुझे उस Film से बहुत पसंद है और इमोशनल भी।
यार एक्चुअली ये छोटे शहर वालों के साथ बड़ी प्रॉब्लम है, मतलब उनको क्या है ना कि ऐसे छोटे मोटे एक एक सीन के चक्कर चलते पूरी Film देखने नहीं दी जाती थी।
जी।
तो ये ऐसा हमारे साथ ही बहुत बार हुआ है।
पूरी Film नहीं देखनी जाती थी, यस राइट, और सुला दिया गया था।
अ, <laughs> मुझे पता है, जब टीवी में मंडी Film आई थी तब हमें भी देखने नहीं दिया गया था।
हाँ। <laughs>
<laughs> तो राइट।
हाँ। यस।
तो, अ, कुमार भाई, चलते चलते, अ, एक कोई गाने की दो लाइनें सुना दीजिए जो आपका फेवरेट गाना हो।
अ, कोई भी या Bollywood से?
कोई भी, कोई भी।
अ, थिएटर का चलेगा?
हाँ चलेगा बिल्कुल।
या, या मैं Bollywood के गाना देता हूँ कि ये वाला, इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, कैसे किसी का सहारा बनूं कि मैं खुद बेघर बेचारा।
Very beautiful. <laughs> तो कुमार भाई ये मुस्कुराहट बनाए रखिए और इसी तरह से अच्छे अच्छे काम करते रहिए और, अ, मतलब, अ, आते रहिए हमारे शो में बार बार, और आपके हर शो के साथ डिस्कस करते रहेंगे आपके <laughs> रोल की तैयारी के साथ।
<laughs> Yeah, thank you. <laughs> Please, please. हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। आपने जो इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट किया और जो लिखा बिल्कुल दिल को टच कर गया। उस वक्त मैं, अ, ट्रेन में था, मैं आ रहा था यहाँ वापस, अ, भाई के पास आ रहा था जलगांव में, स्टेशन मास्टर ने। तो फिर मिला भैया बिल्कुल क्यों नहीं करेंगे, पक्का करेंगे। तो और मैंने तुरंत फिर आपको रिप्लाई किया है कि यस। तो बहुत गुड फील होता है।
थैंक यू, बहुत अच्छा लगा आपको।
आप लोग मेरी ताकत है, आप लोग मेरी ताकत है सर, मेन ऑडियंस और आप लोग जो अप्रिशिएट करते हैं।
<laughs>
<laughs>
बिल्कुल बिल्कुल।